हमें अपने आपको गरम रखने के लिए कुछ करना होगा हार मानने की कोई जरूरत नहीं है आज एक ओडिशन में तुम नाकाम होगे तो क्या हुआ अभी ने सीखने के लिए अच्छा गुरू होना बहुत जरूरी है तुम चिंता मत करो हम तुमें अभी ने की बकरिया बारी किया बारी किया वो ऐसे आ रहे थे बारी किया सिखाएंगे फिर देखना अब छोड़िये ना पुस्पाजी आप भी कहां मतलब अच्छा गुरू कहके आप सिखा रहे हैं बताए पहले सा दर्द में है भाई और कितना दर्द दीजेगा इसको अरे हां दर्द से याद एक थोड़ा राम रोक्टर के पास गये बोले कि भाई बहुत जोर का कमर दर्द है हमको तेकदम हमारा जान हम थालक में आ गया था दवाई वह दिया भीकदम ठीक है दम कमर दर तो तुम्हारी पेट में था ना मतलब पेट में दर था उसके बाद से फेट से होते हो तो पेट में गया उसके बाद से कमर में एक मिनट चीते जूट बोला ना तुमने हमसे बहाना बनाया ना ड्यूटी से बचने के लिए चीते क्या हो गया है तुम्हें उस मारपीट की एक हाथसे ने तुम्ही इतना बदल कर रख दिया तुम्हारा तुम्हारे ड्यूटी के लिए तुम्हारे वर्दी के लिए समरपन प्रेम आदर सम्मान सब चीन लिया तुमसे चीते रोजाना हजारों पुलिस कर्मियों के साथ ऐसे हाथ से होते हैं तो के सब अपनी वर्दी का सम्मान भूल जाए अपना फर्ज भूल जाए अपनी वो कसम भी भूल जाए जो इस वर्दी को पहनते हुए हम सब लेते हैं कि चाहे कुछ भी हो जाए हम अपना फर्द नहीं भूलेंगे, हमारे ड्यूटी करेंगे, मर्ते दम तक निभाएंगे उसे ऐसे मत कर, अपने व्यक्तिकत अपमान का बतल अपनी वर्दी से मत ले मैडम सर आईये के हैं, जाहिन मैडम, जाहिन मैडम सर का है, नहीं वो तो नहीं आई, क्यों? ब्रिजेश नाम के आदमी को हम पकड़ने गए थे, जिसके पास चिंगारी गैंगे खिलाफ इन्फोर्मिशन थी, और जैसी वहां पहुचे तो महां पर किसी ने हमला कर दिया गैस का, हम देहोश होगो और जैसी हम भोश में तो मैडम सर वहां थी नहीं, सिरफ उनका फोन मिला हमको, गायब होगी है वो मैडम सर गायब थी, मगर इस ब्रिजेश से सबूत लाने तो हम गये थे, मैडम सर ने हमें भीजा था, हम तीनों को कहा है? आप पूछो इनसे, ये भी साथ में थे हमारे ये सब का चल रहा है, हमको समझ में नहीं आ रहा है क्योंकि वहाँ पे ब्रिजेश नाम का आदमी नहीं था वहाँ पे अंडर कवर कुलर्स वाला था जो मेडम सर के केने पी ये सब कर रहा था, जै क्या चल रहा है? ऐसे कहें करेंगे मैडम सर? अमारा नहीं जा ब्रिजेश, मैडम सर का ब्रिजेश, इन दूनों के बीच में क्या ब्रिज़ है? आप सब लोग हमको इसे घाए देख रहे हैं उ도 क्या ज़ुक्नारी के इंत्प इस सर को कुण्हा है पूरा डिपार्टमेंट मैंडम सर को ढ़ूź रहा है पूरा देपार्टमेंट है मंद एक बात हमें समझ में नहीं आ रही मैडम सर को कोई कैनेप करेंगा आप हमारे साथ चल रही हैं गोंती नगर के उस गोविन फैक्ट्री में वहाँ पर हमें ब्रेजेश नाम का एक आदमी मिलेगा जिसके पास चिंगारी गायंग के खिलाफ हुकता सबूत है हम जानते हैं कौन है इसके पीचे कौन? अरे कहा जा रही आप हमें तु बत कौन हो सकता है बोर मेरे वजीर क्या ख़बर लाइए दस मिनट तुम्हार पास इस दस मिनट में तुम दो काम कर सकती हो पहला अपने सारे इश्च देफता का स्मरन कर लो अपनी आत्मा की मोक्ष की परात्रा कर लो और दूसरा हमको ये बता कर कि मैडम सरका है तुम अपने अगले जनम के लिए उपर वाला का शुक्रियादा कर सकती अब बोलो तुम्हे क्या करना है देख दोस्ती का हाथ बढ़ा है नहीं से तेरी बात सुन ली मैंने दोस्ती मैं सौ कून माफ नहीं तो अब तक शिवानी के साथ इस टोन में किसी ने पात की होती ना तो उसको जो गज़ जमीन के नीचे सौ तुक्रे करके गार दिया होता दोस्ती का हाथ बढ़ा है मैंने डिस्रिस्पेक करने का लाइसंस भी दिया है सीरे सीरे बता क्या हुआ जादा अनजान बनने का जुरत निये शिवानी तुमको अच्छे से बता हैं क्या बात कर रहे हैं हम गोंती नगर काक्प्री जा रहे थे बिजेश से मिलने जिसके पस्चिंगारी गैंके खिलाफ सबूत था ये तुम्हारे अलावा और कोई नहीं जानता था ना तो तुमने सबूत को गाइब किया तुमने मैडम सर को भी गाइब कर दिया बात अच्छा फादा उठाया ना तुमने इस इस बात का अब सच बता रहे हैंकि तास मिलड के अंदरंदर अगर अगर मैडम सर साही सलामत थाना में नहीं पोचेंगी ना तो माया कशिम बता रहे कि तुम्हारे इज गली को जला के रंखना कर दिया ना तो हमारा नाम कणिश्मा सिंह नहीं करिषमा सिंह को लगता है कि यह हमारा काम है अरे तू कहा जा रही है ताई उसको ढूनने खत्रे में है वो अरे साफ साफ दिखाई दे रहा है कि उसके खिलाफ कोई बहुत बढ़ी चाल है अरे जीजी पागल मत बन पुलिस वाली गायब हुई है तने के लगता है कि अभी तक सारा विबाग हाथ पे हाथ दरे बैठा होगा अरे अभी तक तो उने ने सारे सहर की जमिन खोद मारी होगी है हसीना मली को ढूनने के लिए तू क्यों टेंसन ले रही है अरे ढूड लेंगे वो लोग अगर हसीना मलिक ने भी यही सोचा होता नो तो आज तेरी जीजी तेरे सामने जिंदा नहीं खड़ी होती बिन्नी यह जिन्दगी उसकी कर्जदार है उसने तो जमीन आस्मान एक कर दी थी बिन्नी मेरे लिए मुझे बचाने के लिए और आज जब उसे बेरी ज़रूरत है तो मैं पीछे हाट जाओ और वैसे भी हसीना मलिक जैसी पुलीस आफिसर को इस समाज की बहुत ज़रूरत है को ढूंडने यहां पर कुछ गडवर नहीं होनी चाहिए इसलिए तु यहीं पर रुक और यहां की चीज़े कंट्रोल में रख मैं आती हूँ अब जी जी या आल्ला असीना की आफासत कर अब जाए विए यहां का यहां कि यहां कि यहां कि यहां जी रास्ता जरूर्स एंट्रल सिस्टम से जुड़ता हुगा हर जगा इस तरह के वेंट बने होते हैं हमें इसे खोलना होगा हमें नहीं कि यहां आयोता हुछ जिए पर्रदेनिम्टी जर सबस्ताुछा जिए नहीं आप पुले हो अदो कि आप एम एम हाँ आप पर एम हाँ कि आप एम आप पूद आप कि आप आप कुछ यार वारогया! कुछ! कुछ एड! कुछ एडाना पुछ एडने! कुछ एडने! कुछ भार वैडने! तू यह अपर क्या खर रही है? क्या करिये तू? तू मारे वक्त के साथ ने हमारे सायन में भी जवाद दे दिया है तू चब कोड़ी में बैट जाए वरना चित्रा देंगे यहीं बता रहे हैं तू को च्खूर में को करिश्मा सिंग्ग सारा अमा यह क्या वाज है आडे हिबार्स? क्या हुआ है? ताई? वो शिवानी ताई को अपने साल जबरदस्ती ले गई कोड? कोड ले गया जिजी को? वो करिश्मा सिंग्ग क्या? यह तुम लोग पॉँ पर जख मारे थे? ऐसे कैसे लेके गई वा जिजी को? क्या करते? सब पलक जपकते ही हो गया और उसने ताई के सर पे बंदूग भी तो लगा रखी थी हम क्या करते? ताई के जिंदगी खत्रे में कैसे डाल सकते थी यह गूड माका जाभी भी तो वह खत्रे में हुई ना? मैं ना छोड़ूगी सकरिष्मा सिंग को चीर के दो ना कर दियाना उसे तो हमारा नाम भी बिंडी नहीं हद्या निकाल सारे अपने रुक्या बिंडी को करिष्मा सिंग देशिवानी को नहीं उठाया है मैं पूरी तिंगारी ग्यांग के खिलाफ खुली जंग का एलान किया है अब समया गया अब न impeachment पूरीस वालों को चिंगारी गयंग की तासथ दिखाने का खबर फेला दो पूरे शहर में, चिंगारी गैंग से जुड़ा हर सकते, इसके पास जो हत्यार है, देखे बस भाईरा थाने पहुंचाए, जला के राख कर देंगे आज उस थाने को, चिंगारी उन्हों ने लगाई है, हम आपका हमों ने सुनाएंगे. खण से खड़ार, खोड़ा हमों को, आपको कमजोरी हो गया है, आपको चक्कर आ रहा है, घ्रडा का कर wyतुहीं चेंगे, बधिखे बधीळें, बधिश्चे जाता है, बधिखे, बधिखे dar, नहींदने इसा अब तर दॉलबाद ने तिक हो जएगा. जिदा भाई, यह क्या हो रहा है? अरे हाँ हाँ, उमर भी तो होई गे इनकी अब चुप करो ना एक तो हमारी बहुत फोन भी नहीं उठा रही है तो कब उठाती है आपका फोन? ऐसे कब तक जहलेंगी, गर्स निकाल क्यों नहीं देती आप उनको अब चुप करो ना पता नहीं कहा चली गई 270 जयान लेकर मानेगी यह लड़की? 340 अब फोन उठाइए ना हाँ, 400 बसरे, चुनना भाई, MBPS बसना, 400 किसका BP होता है 400 बोल रहा तो हाँ, चीता मैं उदर देखके बातें कर रहा हूँ मैं फोन पर बात करा, फोन पर यह देख हाँ, मैं समनले को रेट बता रहा हूँ, रेट क्या बिखता है तुम्हारे दुकान का जो रेट बता रहे हो तुम उसको जहरीली चाहे हाँ हाँ ही तो इसे चो नास दिया साव गुंडो क्या गेंग्स मैं उनली वन, सिंगल आतामाजी सटकली जीता भाई इसका कुछ करती क्यों नहीं क्यों नहीं जंगल में छोड़ाते चाह सरकस में जूट परताश नहीं है मुझे मैडम सर हमारी लिए भगवान है उनके लिए मैं इसकी जान भी दे सकता हूँ पर इसकी जान ले भी सकता हूँ बस वो कभी न मेरे सामने आजाए जिसने मेडम सर को अगवा किया है फिर देखने मैं क्या करता हूँ वह आभी गया तो तुम कर क्या लोगे हाह जिम जोड के रख तुमगा उसको चिटिंग कर रहा चिटिंग कर रहा सो कुंडों के अगेंज, मैं अउनली वन, सिंगल. क्लुप करो सब लोग, एक तु फोन नहीं लग रहा है, उपर से तुम लोगों की बकेटी चल रही है. करिश्मा सिंग, मुझे तु नहीं जान्थी की तु क्या सरी है, मैंने नहीं हसीना मली को गायब किया है, तु नहीं जान्थी, तु कितनी बड़ी मुसीबत को नहीं होता दे रही है, छोड मुझे! कर्या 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 मुझे तु कर्या था कॉपी तु कर्या नहीं। एक में एक में एक में एक में यह है किसी उठा कर लेकर आई यहां पता है यह शिवानी यह शिवानी ताही कितना बड़ा भवाल खड़ा हो जाएगा है इसके समर्धत ना हमारे थाने को जला कर राख कर देंगे मैठम सर का क्या कुछ बता चलू इस ने इगायब किया मैठम सर को यह सारे फसाद का चड़ और अब यही हमको बताएगी किस न को का रखा है मैठम सर लगांग तेरा दिमाग हराब होगे करेश्मा सिंग गुस्से से न कुछ पागल हो गई है अरे वोला तो अकल से काम ले एक ऐसे चोको गायब करके पूरी पुरी पुलीस डिपार्टमेंट से दुश्मन ही मोल लूगी? क्यों करूँगी मैं ऐसा? अपने आपको और अपनी चिंगारी गैंग को बचाने के लिए करोगी तुम ऐसा? जो मडर तुमारी चिंगारी गैंग ने किया है न उसका सबूत ब्रिजेश हमें देने वाला था जो सरफ तुम्हें पता था कि हम और मैडन सर उस फैक्टरी में जा रहे थे अगर वो सबूत मैडन सर के हाथ लग जाता तो तुमारा पूरा चिंगारी गैंग ऐसे चुटकियों में ताश के पत्तों की तरह बिखड जाता इसने तुमने वो सबूत मिटाया और मैडन सर को भी गायब किया अरे तु समझती क्यों नहीं आकल की दुश्मान ऐसा कोई सबूत नहीं देने वाला था वो आदमी चिंगारी गैंखे खिलाफ क्योंकि ऐसा कोई मर्डर ही नहीं हुआ है ये तो बस उसकी चालगी की तेरे को और हसीना मलिक को वह आपर बुलाएगा और हसीना मलिक को गायब कर देगा देख अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा है मुझे या से जाने दो इसी में तुम सब की भलाई है और बात अगर हट से ज्यादा बिगड़ गई ना तो मैं कुछ नहीं कर पाऊंगी अब मैं तेरे से वादा कर दियू करिश्मा सिंग की चौबेस घंटे के अंदर चाहे मुझे जमीन फोदनी पड़े या आस्मान चीरना पड़े मैं हसीना मलिक को तेरे सामने लाकर खड़ा करूंगी शिवानी की जबान वही तो खुलवानी है हमको और हम खुलवाकर रहें प्रॉबलम हमारी फिटिंग का है हमारा वाइरिंग ही खराब है हमको ये बड़ा-बड़ा जजवाती बात समझ में आज तक आया ही ने शायद इसलिए हमारी मैडम सर से कभी पटी नहीं हमको ना सीधा-सीधा बात समझ में आता है जो सीधा-सीधा दिखाई देता है जो अ ना दिखाँ विनाश काले विपरित गुद्धी करिष्मा संग मेरी बात सुन देख असीना मलिक को हम दोनों कोई बचान है आप ने किसी कानुनी आदार बिना एफाइयार के आप ने शिवाणी ताई को गिरफतार कर लिया हम सब जानते हैं आपने जानती हैं किटना खतरना काम किया है क्या हो सकता है शैर में माफ कीजिए गशाओ पर वही कर रहे है जो हमें इस वक गडदा चाहिए जहां से माडम सर गाया हो उसके बारे में व सिर्फ नि को पता था और शहर जानता है कि माडम सर और शिवाणी का कितना बड़ा दुश्मन ही है मैडम सर चिंगारी गैंग के रास्ते का सबसे बड़ा काटा है और शिवानी को वो काटा हटाना था और उसने वही किया उसने मैडम सर को छुपाया है सर हम पता लगा करेंगे कि मैडम सर कहा है हम सब जानते हैं क्रिश्मा सिंग क्या कर रही है आप आप जानती हैं, अरे हसीना मली की चिंता हमें भी है, हसीना मली की तलाज व्यापक तौर पर की जा रही है अरे हम पुलिस वाले हैं, हम इस तरह से भावनों में वेकर काम करने लगे न, तो चल चुका सुरक्चातंत्र आप जानती है करिस्पसिंग हो क्या रहा है आपके शेहर में, चिंगारी गैंग के समर्थक, हथियारों से लैस होकर, पुरे शेहर में तबाही बचानी के तैयारी कर रहे हैं, आपके ठानी के तरह बढ़ रहे हैं अगर आपने शिवानी ताई को छोड़ा नहीं न, तो पूरा शेहर बरबाद हो सकता है हम तो ये कह रहे हैं, अकले से काम लीजिए और शिवानी ताई को छोड़ दीजिए, हम सब जानते हैं माफ कीजेगा सर, आपके आदेश को लंगन कर रहे हैं इसके लिए आप हमें जो सजा देंगे हमें सुविकार तेकिन इस वक्त हमारी बढ़ती ही कि इथाना हमारे हाथ से चला जाएगा हमें बिल्कुल परवानी शिवानी को हमें बताना ही होगा कि मैडम से जहा कई भी है, एक्दम सुरक्षित है जब तक वो नहीं बताएगी, वो नहीं जाएगी जहिंसा क्या हुआ? अपने अपने हत्यार संभाले शिवानी के समर्तकों की हत्यार बन भीडियां आ रही है शिवानी को लेने और हमें उन्हें रोपना होगा और ये बात सावित करना होगा कि हमारे वर्दी का स्वाबिमान किसी भी भीड के अंधे उन्मात से बहुत बड़ा है प्रान जाए तो जाए लेकिन वर्दी का शान न जाए ये जंग है और ये जंग हम सब को जीतना होगा ये जंग है झाल झाल